बिना गैस जलाए सिर्फ पाँच मिनट में बनाएँ सबसे टेस्टी मिठाई। जी हाँ, और सबसे ख़ास बात यह है कि बिना किसी खर्च के, ना ही खोआ, ना ही दूध, ना ही किसी घी की ज़रूरत पड़ेगी। आप इसे घर में रखे इंग्रेडिएंट से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिठाई बना करके तैयार कर पाएंगे। और सबसे ख़ास बात यह है कि हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी होती है। ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगी। हेलो एवरीवन, मैं Sona awesome food with Sona में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो चलिए बनाते हैं। I hope all of you are doing well. तो यहाँ पर एक बड़ा सा बोल ले लेंगे, इसमें बिल्कुल फ्रेश दूध की फ्रेश मलाई निकालेंगे। आप फ्रिज में शाम को दूध रख देते हैं ना, तो उसमें ऊपर मलाई निकल आती है। तो लगभग आधा कप के करीब मलाई ली हुई है। और यहाँ पर एक कटोरी पिसी चीनी लेंगे। देखिए आप सारी चीज़ें मेज़र करके लीजिएगा। मैंने यहाँ पर एक कटोरी सेट करके रखी हुई है, तो उसी कटोरी पर पूरी पिसी हुई चीनी लेंगे। आप देख लीजिएगा, आप बाहर से मंगाते हैं या फिर घर में पीसते हैं, तो मैंने घर में ही चीनी पीसी हुई थी। और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे जब तक कि मलाई और चीनी दोनों एक साथ डिज़ोल्व ना हो जाएं। चलिए, जिसमें मैंने चीनी पीसी हुई है उसी में डेढ़ बोल के करीब भुने हुए चने लेंगे। देखिए जो मार्केट में भुने चने आते हैं ना, उनका छिलका मैंने हटा दिया है। तो उसी कटोरी सेट करके मैंने डेढ़ बोल चना लिया हुआ है, जिससे मैंने एक बोल चीनी डाली थी। चलिए इसे एक ग्राइंडिंग जार में अच्छे से पीस लेंगे। देखिए जो भुना चना होता है ना, वो बहुत ईजिली एकदम फाइन पाउडर तैयार हो जाता है। तो कुछ कुछ अगर उसमें खड़े रह गए होंगे तो आप क्या करिएगा कि किसी चलनी की मदद से इसे छान ज़रूर लीजिएगा। तो जब भी आप चने पीसेंगे ना तो छान लें, उसमें थोड़े थोड़े टुकड़े रह जाएंगे तो फिर वो मिठाई को ख़राब कर देंगे। तो देखिए इसमें कुछ कुछ टुकड़े निकले हुए हैं, इन्हें हम हटा देते हैं। तो अगर आप सोच रहे हैं कि आप बेसन को फ्राई करके ये रेसिपी बनाएंगे तो उससे उतना ज़्यादा टेस्ट नहीं आएगा। चने जो हैं वो अच्छे से ड्राई रोस्ट किए हुए होते हैं। तो हम यहाँ पर उसी बॉल में एक बोल के करीब नारियल का बुरादा लेंगे और जो चने का पाउडर बनाया हुआ था वो लेंगे। देखिए एक बोल से थोड़ा सा ज़्यादा है, यानी कि वन फोर्थ बोल रह गया है थोड़ा सा, वो भी डालेंगे और थोड़ा सा इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए डालेंगे। और आप चाहें तो एक और चीज़ मिला सकते हैं, दो से तीन चम्मच के करीब मिल्क पाउडर मिलाएंगे ना तो फिर ये वाली मिठाई और ज़्यादा टेस्टी बनेगी। मिल्क पाउडर मिलाने से ना मावे का फ्लेवर आ जाता है, तो मैंने इसलिए नहीं मिलाया हुआ है क्योंकि मैं जिनके लिए बना रही हूँ उनको मिल्क पाउडर नहीं पसंद है, इसलिए मैं इसी तरीके से बना रही हूँ, फिर भी टेस्टी बनेंगे। तो आप ज़रूर से मिला लीजिएगा दो से तीन चम्मच के करीब। देखिए आप जब इसे मिक्स करेंगे ना तो फिर इसमें आपको लगेगा कि ये थोड़ा सा हार्ड है, तो फिर आप दो से तीन चम्मच के करीब मिल्क मिला लीजिए। मैंने केसर वाला दूध दो चम्मच मिलाया हुआ है और अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए परफेक्टली एकदम ये बन कर के तैयार हो चुका है। अब इससे ज़्यादा आपको गीला या टाइट नहीं करना है, थोड़ा सा घी डालेंगे और फिर इसे अच्छे से मसलेंगे। तो एक बात और याद दिलाना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और आज की रेसिपी आप सबको कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चलिए इसे अच्छे से रोल करेंगे। आप चाहें तो गोल शेप में इसे बना लें, चाहें तो फिर चौकोर शेप में। तो मैंने थोड़ा सा चौकोर शेप में इसे बनाया हुआ है।
अब इसके ऊपर नारियल क्रम थोड़ा सा लगाएंगे ताकि देखने में भी सुंदर लगे और खाने में तो टेस्टी लगेगा ही। इसके ऊपर अच्छे से नारियल क्रम लगा देंगे। और चलिए इसे हम दो भागों में डिवाइड कर लेते हैं और इसे लगभग आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। आधे घंटे बाद फिर हम चेक करेंगे। तो अगर आप मेरे Facebook page पर देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए आधा घंटा हो चुका है और ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे आप मन चाहे पीसेस में कट कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल ईजिली कट हो रहा है, एकदम दानेदार और डिलीशियस स्वीट बन करके तैयार हुई है। तो अगर आपके घर में कोई मेहमान आने वाले हों और आपको फटाफट से बनाना हो तो आप ये वाली रेसिपी ज़रूर से try kren. ये बिल्कुल पाँच से छः मिनट में बन करके तैयार हो जाती है और जो भी खाएगा वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि आप इसे कहाँ से ख़रीद करके लाए हैं। तो बिल्कुल ये एकदम डिलीशियस रेसिपी बन करके तैयार हुई है, तो इसे ज़रूर try kren. और मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें और आप सभी बताएं कि आप ये रेसिपी कहां-कहां से देख रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.